हेलो वेलकम फ्रेंड्स गाइस, कई बार हम online tuition पढ़ाना चाहते हैं बट कुछ ना कुछ प्रॉब्लम अपने दिमाग में चलती रहती है कि जैसे इक्विपमेंट्स क्या चाहिए, ऑनलाइन क्लास कैसे कंडक्ट होगी, पेमेंट कैसे मिलेगा, किस तरीके से ऑनलाइन क्लासेस सक्सेसफुली जाएगी और जो हम पढ़ाएंगे क्या वो कैमरे के द्वारा क्लियर जाएगा कि नहीं जाएगा। तो इन सभी प्रॉब्लम को इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं और आपको पूरा का पूरा लाइव डेमो दिखाते हैं क्लास देने का कि आप कैसे क्लास को देंगे, कैसे पेमेंट लेंगे, क्या प्रोसेस आपको रखना चाहिए। तो गाइस इस वीडियो के एंडिंग तक आप बने रहिए, प्रोसेस में मैं आपको पूरी तरीके से सारी चीज़ समझाने वाला हूँ। तो चलिए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहली बात ये आती है कि भाई कौन-कौन से इक्विपमेंट चाहिए। तो देखिए इक्विपमेंट में आपको एक स्टैंड चाहिए और एक आपको मोबाइल होल्डर चाहिए और उसके साथ में आपके पास मोबाइल होना चाहिए और जैसे आपके पास कोई टेबल या स्टूल होना चाहिए। और लास्ट चीज़ आपकी वही है कि आपके पास एक चेयर या फिर कोई भी नॉर्मल चेयर होनी चाहिए जिस पर आप बैठ के पढ़ा सकें। अब यहाँ पर बात यह है कि भाई कैसे क्लास डिलीवर की जाएगी। तो देखिए आप किसी भी ऐप के माध्यम से क्लास डिलीवर कर सकते हैं। तो जैसे मैं आपको क्या है गूगल मीट ऐप के माध्यम से लाइव डेमो क्लास करके अभी दिखाऊंगा, तो आप उसको देख पाएंगे कि भाई online tuition की जो लाइव डेमो क्लास है वो आप कैसे ले सकते हैं, वो मैं अभी आपको प्रॉपर दिखाऊंगा। तो पहले हम सारी चीज़ें समझ लेते हैं, उसके बाद हम आपको मोबाइल की स्क्रीन पर सब कुछ डेटा दिखाते हैं। तो देखिए नेक्स्ट पॉइंट ये आता है कि भाई जो आपकी फ़ीस वगैरह होगी, जो आप पेमेंट चार्ज करेंगे online tuition में, वो कैसे लेंगे। तो देखिए आप क्या है, जो पेमेंट है वो आपके और पेरेंट्स के अंडरस्टैंडिंग पे डिपेंड करता है। आप उनसे डील कर सकते हैं कि आपको वीकली पेमेंट कर दें या 15 डेज़ का पेमेंट कर दें या मंथली पेमेंट कर दें। ये आप उनके साथ अपना टाई अप कर सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं। तो कुछ केसेस में आपको एडवांस में भी फीस मिल सकती है और कुछ केसेस में आपको क्या पढ़ाने के बाद आपको फीस मिल सकती है। ये डिपेंड करता है पेरेंट्स और आपके अंडरस्टैंडिंग के बीच में। तो देखिए ऑनलाइन में क्या है, लोग जल्दी से आप पे ट्रस्ट नहीं करते हैं फीस को लेकर। तो आप ये मान के चलिए कि आप ज़्यादा अमाउंट क्या है एक साथ नहीं ले पाएंगे। कई बार आपसे पेरेंट्स एग्री करेंगे कि भाई हम आपको जो फुल पेमेंट है वो एडवांस में नहीं करेंगे, आप कुछ क्लास लीजिए उसका हम पेमेंट कर देंगे, या आपको 1 वीक का एडवांस कर देंगे, फिर आप 1 वीक का क्लास ले लें उसके बाद पेमेंट फिर वो कर देंगे। तो मतलब ये जो फीस वाली बात है ये पेरेंट्स और आपके अंडरस्टैंडिंग पर डिपेंड करता है। अब यहाँ पर देखिए प्रॉब्लम ये है कि भाई कितने के इक्विपमेंट आ जाएंगे। तो देखिए इक्विपमेंट में बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं है, मुश्किल से आपका 1-2 हज़ार रुपये आपको खर्चा करना पड़ेगा और उसमें आपके सबके सब इक्विपमेंट क्या है आ जाएंगे। तो देखिए हम आपको अब ले चलते हैं स्क्रीन पर और आपको दिखाते हैं कि भाई कैसे आपका लाइव डेमो होगा, कौन-कौन से वो इक्विपमेंट्स है, कैसे आप चीज़ें कर सकते हैं। तो चलिए हम आगे आपको ले चलते हैं स्क्रीन पर।
गाइस, online tuition लेने के लिए सबसे पहले देखिए आपको क्या करना है, एक आपको टेबल या स्टूल ले लेना है, ये आप देख सकते हैं। और इसके साथ में जो आप मैटर पढ़ाना चाहते हैं वो आप क्या है अपने पास पहले से लिख सकते हैं या बच्चे को पढ़ाते समय आप समझा सकते हैं। जैसे ये मैटर मैंने क्या है बच्चे को पढ़ाते समय समझाया है, तो इस तरीके से नोट्स भी आपका प्रिपेयर ऑटोमेटिक हो जाता है और उसी को आप क्या करते हैं व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपके पास टेबल और एक आप क्या कर लें ब्लैंक पेपर वगैरह ले लें, उस पर आप बच्चों को समझाएं। और उसके अलावा आपको पास देखिए क्या होना चाहिए, आपके पास ये देख सकते हैं एक ये स्टैंड है, तो ये स्टैंड आप देख सकते हैं, ये स्टैंड आपके पास क्या होना चाहिए। अब इस स्टैंड के साथ में आप यहाँ देख सकते हैं ये हमारा जो मोबाइल है वो मोबाइल हमने अटैच किया हुआ है, आप देख सकते हैं ये मोबाइल हमने अटैच किया हुआ है। और ये जो आपका मोबाइल हमने अटैच किया हुआ है इसके लिए क्या है, एक ये आपका क्या चाहिए, मोबाइल होल्डर चाहिए, जिससे कि आप कैमरे को क्या एडजस्ट कर सकें। और आप देख सकते हैं कि इस तरीके से आप अपनी क्लास वगैरह को स्टार्ट कर सकते हैं। तो कैसे क्लास स्टार्ट करना है, कैसे आपको online tuition लेना है, वो सब देखने के लिए आप इस वीडियो को पूरा एंडिंग तक आप देखते रहिए। तो चलिए हम आगे चलते हैं। गाइस, online tuition क्लास लेने के लिए सबसे पहले देखिए आपको क्या करना है, मोबाइल की स्क्रीन पर आना है और आपको प्ले स्टोर पर जाना है। तो देखिए हम प्ले स्टोर पर जाते हैं, जैसे आप प्ले स्टोर पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन आता है, तो आपको सर्च करना है गूगल मीट। तो देखिए आप गूगल मीट सर्च करते हैं तो सर्च करने के बाद आपको क्या कर लेना है, गूगल मीट को इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन आएगा न्यू मीटिंग या फिर ज्वाइन विद अ कोड। तो आपको क्या करना है, न्यू मीटिंग वाले ऑप्शन पे क्या है क्लिक कर देना है। तो देखिए हमने जैसे ही क्लिक कर देते हैं न्यू मीटिंग वाले ऑप्शन पे, तो देखिए आपके सामने आएगा get a meeting link to share, second option आएगा स्टार्ट एंड इंस्टेंट मीटिंग और थर्ड वाला आएगा शेड्यूल इन गूगल कैलेंडर। तो देखिए आपको क्या करना है, अगर आपको अभी online tuition क्लास लेनी है तो आप क्या करें, सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। तो देखिए इस पर हमने जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो देखिए आपके सामने आ रहा है you have only one here. तो देखिए आपको कह रहा है कि you are only one here, मतलब आप केवल अकेले हैं मीटिंग में। तो देखिए आपको देखिए क्या करना है, आपको देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन दिखाई देगा ये दिखाई देगा शेयर इनवाइट का। तो देखिए हम क्या करते हैं, ये जो ऑप्शन है यहाँ आपको शेयर इनवाइट दिखाई देगा। अभी आपको मोबाइल में अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है, बट आप क्या है इस पर क्लिक कर दें। तो देखिए आप जैसे ही क्लिक करेंगे लास्ट वाले ऑप्शन में शेयर इनवाइट पर, तो जैसे ही आप इनवाइट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखिए ऑप्शन आएगा, आपके सामने व्हाट्सएप का आ जाएगा, आपके सामने ट्रू कॉलर का आ जाएगा। तो देखिए आपको पता है कि भाई आपको क्या है अपना लिंक किसी स्टूडेंट को शेयर करना है, तो आप क्या कीजिए व्हाट्सएप पे उसको लिंक क्या कर देंगे, शेयर कर देंगे। व्हाट्सएप पे इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपके सामने स्टूडेंट का व्हाट्सएप नंबर होगा, उस पर आप लिंक को क्या कर दें, शेयर कर दें। अब जैसे ही आप क्या कर देंगे, शेयर कर देंगे, तो शेयर करने के बाद देखिए आपके सामने जो क्लास है वो कहाँ आएगी, क्लास का जो रिव्यू है, क्लास का व्यू इसमें आपको दिखाई देगा। अब देखिए मैं क्या करता हूँ, इस क्लास के व्यू के लिए देखिए क्या करता हूँ, आपको देखिए यहाँ पर क्या कर देना है, क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई दे रहा है कि देखिए मैं आपका सामने क्या है रिकॉर्ड कर रहा हूँ मोबाइल से क्लास को। तो इसलिए देखिए इस टाइप का व्यू आ गया क्योंकि ये अभी क्या फ्रंट कैमरा ओपन है। अगर इसके हम इस बैक कैमरे को लगा देते हैं यहाँ से, देखिए बैक कैमरे को जैसे ही हम लगाएंगे तो आपके सामने देखिए ये जो पेज है हमारा, इस पेज का क्लास आने लगा। जैसे मान लीजिए हमको ये चीज़ समझानी है तो ये चीज़ जो हमको समझानी है ये चीज़ हम समझा सकते हैं। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमारा पेज है, आप देख सकते हैं ये हमारा पेज है। इस पेज की हम क्या क्लास ले रहे हैं। अब देखिए इस पेज की जब हम क्लास लें तो देखो आपको देखिए मैं मोबाइल के साथ में दिखाता हूँ। तो देखिए मोबाइल के साथ में जैसे मैं आपको दिखाता हूँ तो देखिए उधर साउंड है, इधर भी देखिए साउंड है। अब देखिए अगर हम सिर्फ हम मोबाइल के कैमरे पे लाते हैं तो देखिए इस तरीके से आप देख सकते हैं कि बिल्कुल क्लियर क्लास क्या है जा रही है। अब देखिए क्लास में जो आपको समझाना है आप प्रॉपर वे में समझा सकते हैं। और इस क्रॉस के ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये चीज़ क्या है स्मॉल होके स्टूडेंट के पास क्या है यहाँ पर जाती रहेगी, बट ये आपको क्या है दिखाई नहीं देगा। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि भाई इस स्टूडेंट के पास इतना पोर्शन केवल आपकी स्क्रीन का जा रहा है। देखिए आप देख सकते हैं कि जैसे ये टेबल बहुत बड़ी है लेकिन स्टूडेंट के पास कितना पोर्शन जा रहा था, सिर्फ इतना पोर्शन जा रहा था। वो आप अपने इस, इधर इस कैमरे में क्या है अच्छे से क्या है देख सकते हैं। तो ये तो चीज़ आप समझ गए कि भाई आप अपने कैमरे में देख सकते हैं जो आपका मोबाइल का कैमरा है, और आप देख सकते हैं भाई कितना पोर्शन आपका जा रहा है। और इसी के अकॉर्डिंग आप क्या है, अगर आपको लग रहा है सीट टेढ़ी है तो आप इसको ऐसे सीधा कर सकते हैं, आप इसको ऊपर कर, कर सकते हैं, आप नीचे कर सकते हैं। अब गाइस आप कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लीजिए। देखिए जैसे आपको मान लीजिए अपनी क्लास एंड करना है, तो ये क्लास एंड करने के लिए इस पर आप जैसे क्लिक करते हैं, ये जो रेड वाला ऑप्शन है, तो आपकी क्लास क्या है एंड हो जाती है। अगर आपको कैमरा ऑफ करना है, आप चाहते हैं कि भाई कुछ भी कैमरे में ना जाए, तो आप इस पर क्लिक करके क्या कैमरा ऑफ कर सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि भाई आपकी वॉइस ना जाए तो देखिए आप क्या कर सकते हैं, ये जो वॉइस वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आपकी जो वॉइस है वो नहीं जाएगी। तो देखिए आपको पता कैसे चलेगा कि कैमरा ऑफ हुआ कि नहीं हुआ, तो देखिए यहाँ पर क्या है क्रॉस का सिंबल आने लगता है कैमरे पे, तो वहाँ से आपको पता चल जाता है कि भाई जो क्लास है उसमें जो कैमरा है आपका, जो आपकी इमेजेस वगैरह हैं जो आप पढ़ा रहे हैं वो नहीं जाएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं कैमरे वाले ऑप्शन पर, तो ये क्या है ऐसे क्रॉस का साइन बना देता है। और ऐसे इस पर आप क्लिक करते हैं वॉइस वाले ऑप्शन पे, तो यहाँ पे भी क्रॉस का साइन बना देता है कि जैसे ही आप ऑफ करेंगे तो वो चीज़ आपकी क्या शो होने लगेगी। और मान लीजिए यदि आपको स्क्रीन वगैरह शो करनी है, जैसे मान लीजिए आपके मोबाइल पे कुछ आपने मैटर रख रखा है और आप शो करना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, जो तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, तीन डॉट पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने देखिए दिखाई दे रहा है शेयर स्क्रीन का ऑप्शन, ये देखिए सेकंड वाला। जैसे आप शेयर स्क्रीन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो स्क्रीन है वो शेयर हो जाएगी हो जाएगी। जैसे मान लीजिए हम स्क्रीन के ऑप्शन पे शेयर करने के ऑप्शन को क्या है क्लिक कर देते हैं, तो देखिए जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो कह रहा है स्टार्ट शेयरिंग, यहाँ पे बोल रहा है स्टार्ट शेयरिंग। तो देखिए हमसे बोल रहा है स्टार्ट शेयरिंग। देखिए इस तरीके का ऑप्शन आएगा, जैसे आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके का ऑप्शन है, तो कह रहा है स्टार्ट शेयरिंग, तो इस पर आप क्लिक कर देंगे। तो जैसे आप करेंगे तो आपसे कह रहा है स्टार्ट नाउ, इस पर आप स्टार्ट नाउ कर दीजिए। जैसे आप स्टार्ट नाउ करेंगे तो आपकी जो स्क्रीन है वो शेयर होना क्या है शुरू हो जाएगी।
देखिए यहाँ पे लिख के भी आ रहा है you are sharing your screen with everyone. तो देखिए अब अगर हम यहाँ पे क्या करते हैं, इस बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो ये जो स्क्रीन होगी ये स्क्रीन क्या जाने लगेगी, आपके स्टूडेंट के पास जाने लगेगी। अगर आप मान लीजिए कोई फोल्डर वगैरह ओपन करेंगे, जैसे मान लीजिए मैं एक फोल्डर ओपन करके आपको दिखाता हूँ। जैसे हम ये अपने मेमोरी कार्ड में जाते हैं और जाने के बाद इस पर क्लिक करते हैं, तो क्लिक करने के बाद जैसे मान लीजिए हम किसी भी चीज़ पर चले जाते हैं, जैसे हम सपोज कर लीजिए करियर काउंसलिंग वाले ऑप्शन पर जाते हैं और इस पर क्लिक करते हैं। तो क्लिक करने के बाद अब देखिए जो ये हमारा पेज ओपन होके आ रहा है, ये जो हमारा पेज ओपन होके आ रहा है, इस पेज पर आप क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, ये जो पेज ओपन होके आ रहा है ये पूरा पेज स्टूडेंट की जो स्क्रीन होगी उस पर क्या है आने लगेगा। जब तक आप इसको स्टॉप नहीं करेंगे तब तक वो स्क्रीन पे जाएगा। तो देखिए हम क्या करते हैं, मीटिंग पे फिर से आते हैं, देखिए यहाँ पर, और मीटिंग पे फिर से जैसे ही आप आएंगे तो देखिए ये जो आपकी मीटिंग चल रही है ऑन गोइंग, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, अब देखिए यहाँ पे कह रहा है स्टॉप शेयरिंग। जब आप इस पर क्लिक करेंगे अब आपका स्क्रीन शेयर करना क्या बंद हो गया। अब देखिए आपको फिर से जो आप पढ़ा रहे थे उस पर आना है, तो देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए कैमरे का ऑप्शन अभी ऑफ है, देखिए क्रॉस बना हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने देखिए पीछे का जो बैकग्राउंड है वो आने लगा, इस पर आप क्लिक कीजिए। देखिए फिर से वही क्लास आपकी क्या है जो आप पढ़ा रहे थे वहाँ से आप फिर शुरू हो गए। अब आप क्या कर सकते हैं, कोई फिर से नया पेज लेके फिर से उसी के आगे क्या पढ़ा सकते हैं। देखिए मैं क्या करता हूँ, एक आपके लिए नया पेज ले लेता हूँ। जैसे मान लीजिए आपको पढ़ाना है तो आप क्या करें, एक नया पेज फिर से ये ले लें और इसको रखें और पढ़ाना फिर से शुरू कीजिए। मतलब क्लास लेना काफ़ी ईजी है, बट आपको एक बार इसको क्या यूज करना क्या थोड़ा अच्छे से समझना होगा। और यदि कोई प्रॉब्लम है, कुछ आप पूछना चाहते हैं तो नीचे आपके पास comment बॉक्स है, उसमें आप पूछ सकते हैं, आपको मैं पूरी हेल्प करूंगा।
गाइस आपने online tuition देने का पूरा प्रोसेस देख लिया है और यदि कोई आपको प्रॉब्लम आती है, कुछ आप और पूछना चाहते हैं तो आप नीचे comment बॉक्स से comment करके पूछ सकते हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा, हमने आपके होम ट्यूशन के लिए, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे वो आपका ऑफलाइन हो, दोनों मोड के लिए काफ़ी अच्छे तरीके बताए हैं जहाँ से आप नंबर ऑफ़ स्टूडेंट गेन कर सकते हैं, पेरेंट्स से कैसे बात करना है, किस तरीके से आपको क्लासेस वगैरह देनी है, डेमो देते समय किन पॉइंट्स का ध्यान रखना है, एवरी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की है। तो इसके लिए आप सभी वीडियो देख सकते हैं, सब कुछ फ्री में अवेलेबल है। तो आप क्या करें, आप प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में आप जैसे ही जाएंगे तो आपको एक प्लेलिस्ट का नाम दिखाई देगा, होम ट्यूटर home tuition. इस प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो आपको क्या है, होम ट्यूशन के रिगार्डिंग सभी वीडियो मिलेंगे, जहां पर आप सभी वीडियो को देख के सारी चीज़ें समझ सकते हैं। और कोई आपको प्रॉब्लम नीचे आप comment बॉक्स से comment करके पूछ सकते हैं। और ऐसे वीडियोस पाने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।